हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे Hara Bhara Kabab. इसके ज़रिए आप अपने डाइट में ये न्यूट्रिशन शामिल कर सकते हैं और इसे vegetarian Kabab भी कह सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बेसन लेंगे और उसे हम थोड़ा सा भून लेंगे और फिर इसे अलग रख देंगे। अब एक पैन में पानी बॉईल करेंगे और बॉईल पानी में हम पालक के पत्ते डाल देंगे। अब इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो इसके न्यूट्रिशन चले जाते हैं। अब बस इसको निकाल लेंगे, बस इतना ही पका के। अब इसे ठंडे पानी में डालेंगे, बर्फ़ वाले पानी में। अब इसको फिर निचोड़ देंगे और निचोड़ के इसका सारा पानी निकाल लेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अब इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। अब हम Kabab बनाएंगे। तो Kabab बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा, फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा तड़कने लगेगा, फिर इसमें डालेंगे अदरक और मिर्च कटी हुई और उसे फ्राई कर लेंगे। अदरक मिर्च भून जाएगी, फिर इसमें डालेंगे हम कटी हुई प्याज। प्याज डाल के इसे फ्राई करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा भूनेंगे। फिर इसमें डालेंगे हम पालक का पेस्ट। पेस्ट डाल के फिर इसको और भून लेंगे हम पाँच मिनट के लिए, ताकि इसकी कच्चापन निकल जाए। पालक भुन जाएगा, फिर इसमें हरी मटर का पेस्ट डाल देंगे। तो इसे हरी मटर को मिक्सी में पीस लेंगे और इसमें डाल देंगे। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। फिर इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं नहीं तो स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे धनिया पाउडर एक चम्मच और नमक टेस्ट के अनुसार। अब इसे भून लेंगे अच्छे से। बस अब गैस बंद कर लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे बाउल में डालेंगे और उसमें डालेंगे हम उबले हुए आलू। तो दो मीडियम साइज़ के आलू इसमें डालेंगे और फिर तीन चम्मच बेसन डालेंगे। तो बेसन और आलू डालने के बाद थोड़ा सा नमक भी कम हो जाएगा इसमें, तो इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और आमचूर पाउडर डाल देंगे। फिर इसे मिक्स कर लेंगे हाथों से। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसे हाथों से फिर Kabab बनाएंगे। तो इसी तरह से बस चम्मच से एक बाइट लेंगे और हाथों में जैसे टिक्की बनाते हैं ना, बस बिल्कुल उसी तरह से बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से हाथ में लेंगे और इसे इसको गोल कर लेंगे और इसे टिक्की की तरफ शेप दे देंगे। बस इसे अच्छी तरह से ऐसे दबा के सेट कर लेंगे। बस इस तरह से टिक्की तैयार कर लेंगे और इसमें हम फिर काजू लगा देंगे एक, तो थोड़ा सा देखने में अच्छा लगेगा। बस अब इसे शैलो फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए एक पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे थोड़ा सा, फिर अब इसे शैलो फ्राई करेंगे। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से पैन में सारी टिक्की रख देंगे और इसे फिर फ्राई करेंगे। पहले एक तरफ से फ्राई करेंगे, फिर दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे। तो दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेंगे इसको।
गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे जिससे कि अंदर तक सिक जाए, कच्चे ना रहे। तो इसी तरह से पलट पलट के सेक लेंगे और हल्का सा ब्राउन इसमें कलर आ जाएगा। बस अब ये टिक्की सिक गई है इस तरह से और अब हम इसे सर्व करेंगे। तो तैयार है हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही न्यूट्रिशन वाला हरा भरा कबाब जो आप होटल में खाते हैं, इसे आप घर में बनाएं और सबको खिलाएं। और मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।